स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक पावरफुल antibiotic टेबलेट के बारे में जानेंगे जिसका प्रयोग हाल ही के दिनों में बहुत ही ज़्यादा लिया जा रहा है। यह टेबलेट मल्टीपल बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने में सक्षम है। इस टेबलेट का कंपोजिशन है सेफुरोक्सिम एक्सिटेल तथा क्लेवुलेनिक एसिड। इस टेबलेट में जो सेफुरोक्सिम एक्सिटेल है यह सेकेंड जनरेशन सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पर अच्छा असर करती है, साथ ही बैक्टीरिया को मारकर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने का कार्य करती है। इसमें जो क्लेवुलेनिक एसिड है यह बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर दवा है जो ग्राम नेगेटिव तथा ग्राम पॉजिटिव दोनों ही बैक्टीरिया पर असरकारक है। यह बैक्टीरिया में बीटा लैक्टम रिंग को तोड़ देती है जिससे कि इसके साथ में मिलाया गया antibiotic उस बैक्टीरिया पर काम कर सके, उसे मारकर इन्फेक्शन को ठीक किया जा सके। यही कारण है कि क्लेवुलैनिक एसिड को हमेशा किसी न किसी antibiotic के साथ में ऐड करके दिया जाता है। यहाँ अगर इस टेबलेट के स्ट्रेंथ की बात करें तो यह टेबलेट दो अलग-अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, जिसमें सेफुरोक्सिम 250 मिलीग्राम तथा क्लेवुलैनिक एसिड 125 मिलीग्राम तथा दूसरी स्ट्रेंथ में सेफुरोक्सिम 500 मिलीग्राम तथा क्लेवुलैनिक एसिड 125 मिलीग्राम। यह दो स्ट्रेंथ है जिसको नीड के अकॉर्डिंग पेशेंट को दिया जाता है। यहाँ पे अगर इस टेबलेट के यूजेस की बात की जाए, किन किन इंफेक्शन में इसको दिया जाता है, तो जैसा कि यह पावरफुल antibiotic दवा है और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को ठीक करती है, तो लगभग सभी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। लेकिन मुख्य रूप से जिस इन्फेक्शन में इसको दिया जाता है वह है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन, जिसमें फेफड़े से लगाकर नाक तक यह पूरा सिस्टम आ जाता है। यदि किसी व्यक्ति को ब्रोंकाइटिस, श्वास नली में सूजन आ गई है, इन्फ्लामेशन हो गई जिस कारण से उसको प्रॉब्लम हो रही है, तो उसमें इसे दिया जाता है। लंग्स में जमाव हो गया हो, लंग्स में पानी भर गया हो, न्यूमोनिया की समस्या हो गई हो, व्यक्ति को गले में सूजन आ गई जिसे हम टॉन्सिलाइटिस तथा फेरेंजाइटिस के नाम से जानते हैं, या व्यक्ति को साइनोसिटिस, नाक बहने की शिकायत हो रही हो, तो इन सभी इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यह टेबलेट डॉक्टर की फर्स्ट चॉइस medicine है। इसके अलावा इस टेबलेट का प्रयोग जननांगों से जुड़ी हुई समस्या को ठीक करने के लिए भी दिया जाता है, जिसमें ये पुरुष तथा महिला दोनों में इसका प्रयोग लेते हैं। उसमें मरीज के जननांगों के ऊपर या आसपास फफोले हो जाएंगे, छोटी-छोटी फुंसियाँ हो सकती है जिसमें पस भर जाए, इन्फ्लामेशन हो जाए, बहुत ज़्यादा दर्द हो। पुरुषों में टेस्टिकल्स, अंडा, अंडकोश में सूजन आ सकती है, दर्द हो सकता है। साथ ही महिलाओं में वेजाइनल डिस्चार्ज हो सकता है, पल्विक एरिया में दर्द हो सकता है। इस तरह की समस्याएं जब होती है तो यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है और इसमें जो बीमारी कवर होती है उसे हम गोनोरिया बीमारी के नाम से जानते हैं तथा कैनक्रोइड डिजीज़ के नाम से जानते हैं। इन इन्फेक्शन में इस दवा का प्रयोग लिया जाता है। इसके अलावा कोई व्यक्ति है जिसको बोन तथा बोन जॉइंट में इन्फ्लामेशन हो गई हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, जिससे कि सूजन तथा दर्द हो रहा हो, तब इसे दिया जाता है।
स्किन का किसी प्रकार का इन्फेक्शन है तो ये फ़ायदेमंद है। किसी को इंजरी हो गई है, कोई वुंड है, पुराना घाव है जिसमें पस पड़ गई हो तो उसे दिया जा सकता है। पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शन को रोकने के लिए, ऑपरेशन के पश्चात जो टाँकों में पस पड़ जाती है उसको रोकने के लिए यह दिया जाता है। साथ ही इसका प्रयोग ईएनटी डॉक्टर के द्वारा बहुत ही ज़्यादा लिया जाता है, जो कि है मिडल ईयर इन्फेक्शन में। कान में से अगर किसी को पस आ रही है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, असहनीय दर्द हो रहा है, तो उस पस को तथा इन्फेक्शन को रोकने के लिए भी यह टेबलेट प्रयोग ली जाती है। ओवरऑल किसी भी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन में डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब अगर यहाँ पे जाने इस टेबलेट को क्या नाम से हम मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं, तो कुछ पॉपुलर brand name इसके अवेलेबल है, जैसे कि cefakind CV tablet, Zocef CV tablet, pulmocef CV tablet, Fastcef CV tablet, Cetil CV tablet. और हो सकता है इनके अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपको अपने एरिया में मिल जाए, जो भी आपको आसानी से मिले उसे आप खरीद सकते हैं, क्योंकि जो brand name है डॉक्टर तथा एरिया के अकॉर्डिंग अलग अलग होता है। अब यहाँ पे इसके साइड इफेक्ट को जान लेते हैं, क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं। जो जनरल साइड इफेक्ट देखे गए उसमें व्यक्ति को नोजिया तथा वोमिटिंग हो सकती है, उल्टी मतली हो सकती है, पेट में दर्द हो सकता है, गैस्ट्राइटिस हो सकती है, आहार नाल में जलन हो सकती है, स्किन एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है और स्किन रैशेस भी हो सकते हैं। इस तरह की कुछ समस्याएं देखी गई है। ये या इसके अलावा दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट मिले तो तुरंत ही आप इस टेबलेट को लेना बंद करें, अपने नज़दीकी अस्पताल में डॉक्टर से मिले। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस दवा की क्या डोज होती है, कितने दिनों तक दिया जाता है और इसको लेते समय क्या सावधानी रखनी होती है। इसकी डोज की अगर बात करें तो एडल्ट में इसे अगर सामान्य से इन्फेक्शन है तो 250 मिलीग्राम की टेबलेट सुबह तथा शाम को दी जाती है और अगर सीवियर इन्फेक्शन है तो 500 मिलीग्राम की टेबलेट सुबह शाम दी जाएगी और इसका ड्यूरेशन पाँच दिन से लगाकर सात दिन तक होता है। और अगर किसी को बोन जॉइंट का इन्फेक्शन है, स्किन डिजीज़ है, तो उसको हो सकता है सात दिन से चौदह दिन या इससे ज़्यादा समय के लिए भी दी जाए। अगर पर केजी इसकी डोज को जाने तो यह 10 मिलीग्राम से लगाकर 15 मिलीग्राम पर केजी पर डोज दी जाती है, मतलब एक बार में इतनी डोज दी जाएगी। इसकी डोज को 12 घंटे के अंतराल के बाद में ही रिपीट किया जाता है। और एक बात विशेष तौर से ध्यान रखें, इस टेबलेट को हमेशा खाने के बाद ही लेना होता है। पावरफुल antibiotic है, पेट में दर्द कर सकती है, पेट में गैस बन सकती है। अब जब आपको डॉक्टर यह दवा लिख रहे हैं तो कुछ बातें आपको डॉक्टर को बताना जरूरी है। यदि आप प्रेग्नेंट वुमन हैं या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो आप अपने डॉक्टर को बताएं। रिसेंटली आपको कोई antibiotic दवा चल रही है या आपने थोड़े दिन पहले antibiotic दवा लेके बंद की है या पास्ट में कभी आपने सेफुरोक्सिम से एलर्जी हुई है, तो इन सभी बातों को अपने डॉक्टर को ज़ोर से बताएं, जैसे कि आवश्यक दवा आपको लिखी जा सके और किसी समस्या का सामना आपको नहीं करना पड़े। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी cefuroxime axetil तथा clavulanic acid tablet के बारे में, जो कि एक पावरफुल antibiotic दवा है। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई दवा के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।